बहुत समय पहले की बात है एक सरोवर में बहुत सारे मेठाक रहते थे सरोवर के बिचे बिच एक बहुत पूराना धादू का खंबा भी लगा हुआ था जिसे उस सरोवर को बनवाने वाले राजाने लगवाया था खंबा काफी उचा था और चिकना था एक दिन में धाकों के दिमाग में आया कि क्यों ना एक रेस कर वाई जाए रेस में भाग लांवाली प्रती हो को खंबे में चड़ना होगा और जो सबसे पहले उपर पहुंच जाएगा वही भी जेता माना जाएगा रेस का दिना पहुंचा चारू तरफ बहुंच भीड़ थी आसपास की लाकों से भी कई में ढख आए थे महल में सागर्मी थी आतरफ सोरी सोर था रेस सुरू हुई लेकिन खंबे को देखें फिल में पहुंच पाएगा अरे यह तो बहुत कटीन है और कभी यह रेस पूरा नहीं कर पाएंगे सफालता का तो कोई सवाल ही नहीं इतने चिकने खंबे पर चड़ना नहीं जा सकता और यहीं हो भी रहा था जो भी मेंठा को सित करता हो ठोड़ा उपर जाका निशे गिर जाता है कई में ढग दो तीन बात गिरने के बावजूद में प्रयास में लगे हुए थे पर भी तो अभी बी चिला जाय रही थी यह नहीं हो सकता असंभा है और वो उस साइट में ढग भी यह सुन कर रहतास हो गए और अपना प्रयास चोड़ दिया लेकिन उन्हीं में ढगों के बीच एक छोटा समिटक था जो बार बर गेने पर भी उसी जोस के साथ उपर चड़ने में लगा हुआ था वो लगतार उपर की और बलता रहा और अंतता हुआ काम्भय के उपर पहुंचकर भी जेता बन गया उसकी जीत से सभी को बड़ा चरिया हुआ सभी में ढग उस से बोर उससे पोचने लगे या संभावा काम कैसे कर दिखाया है बहर तुम्हें अपना लच्च प्राप करने की सक्ति कहां से मिली येर हमें भी बताव कि तुमने वीजर कैसे प्राप्त की तभी पीषे से हैं कावा जएब उससे क्या पूच्थते हो वो थो बहरा है अक्सर हमारे अंदर अपना लाचे प्राप करने की काबलियात होती है पर हम अपने चारों तरफ मौजूद नकारात्मक्ता की वज़ा से खुद को खम आग बेटते हैं और हमें जो बड़े बड़े सबने देखे होते हैं उन्हें पूरा के बीन जिन्दगी की गुजार देते हैं और सकते इस बात की है कि हम हमें भी मेड़ा की तरह कमजोर बनाने वाली हर अवायच की प्रती बहरे और ऐसे हर एक द्रीज से की प्रती अंदे हो जाएं तब हमें सब हलता सीखार पर पहुचने से कोई रोक नहीं पाएगा